नमस्कार प्रिय दर्शकों, मैं हूं astrologer Ravi Gupta और स्वागत करता हूं वृश्चिक लग्न और राशि वाले अक्टूबर महीने का आपके जीवन का संपूर्ण मासिक राशिफल के इस मेरे विशेष कार्यक्रम में। प्रिय वृश्चिक लग्न और राशि वाले, मैं बताऊंगा अक्टूबर मई महीने में कैसा रहेगा आपके संपूर्ण जीवन में कर्म क्षेत्र का हाल। अगर ग्रहों की स्थितियों में किसी प्रकार की अस्थिरताएं या फिर कुछ बाधाएं उत्पन्न होती हैं तो आप इस महीने को किस प्रकार से शुभ बनाएंगे, इसके लिए कुछ विशेष उपाय भी मैं आपके समक्ष प्रस्तुत कर दूंगा। प्रिय वृश्चिक लग्न और राशि वाले, अगर अक्टूबर महीने में अगर मैं कर्म क्षेत्र की चर्चा करूं तो देखिए, आपके कर्म क्षेत्र के मालिक जो होते हैं वो होते हैं सूर्य। और सूर्य जो है ये 17 अक्टूबर तक आय स्थान में बैठे हुए हैं, मित्रगत ग्रह मंगल के साथ मित्रगत राशि कन्या में। 17 अक्टूबर के बाद सूर्य चले जाएंगे नीचगत राशि द्वादश स्थान पे, जो शुभ नहीं माना जाता है। यानी 17 अक्टूबर तक आपके व्यवसाय और व्यापार में उन्नति के रास्ते खुलेंगे, नए नए अपॉर्चुनिटी भी मिलेंगे, उच्च प्रकार के लोगों से संपर्क भी होगा, मान सम्मान की स्थितियां भी आपके जीवन में आएंगे। और 17 अक्टूबर के बाद आपके जीवन में सूर्य जो है वह द्वादश हो जाएंगे, जहां नीचगत अवस्था में सूर्य विराजमान रहेंगे। तो सब सर्वप्रथम एक तथ्य को आपको समझने वाली बात रहेगी कि 17 अक्टूबर के बाद आपके कर्म क्षेत्र में व्यवसाय हो या नौकरी हो या किसी भी क्षेत्र में हो, आपको सावधान रहने की आवश्यकता रहेगी। बड़े अपॉर्चुनिटी अगर आते हैं तो आप चेंज करने का कुछ न तो कुछ रास्ता सुझा सकते हैं, लेकिन 17 अक्टूबर के बाद कहीं न तो कहीं आपके जीवन में नौकरी व्यवसाय में प्रॉब्लम हो सकता है। तो 17 अक्टूबर के बाद अपने काम को आप बहुत सीरियसनेस तरीके से और बहुत ही सुचारू रूप से करने का कोशिश कीजिएगा, नहीं तो दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि कर्म क्षेत्र में अक्टूबर महीने में और कोई ग्रह सपोर्ट नहीं कर पा रहा है आपके जीवन में। अगर नौकरी में बदलाव की स्थिति की चर्चा करते हैं तो आपके जीवन में नौकरी में बदलाव के लिए निश्चित तौर पे पंचमेश, सप्तमेश या व्यवसाय में बदलाव के लिए चर्चा करेंगे तो द्वितीय की स्थिति को देखना अत्यंत आवश्यक है। नौकरी में बदलाव या नौकरी या व्यवसाय में किसी प्रकार के लोगों से मतभेद या अस्थिरताएं जो उत्पन्न हो रही हैं, ये आपके 18 अक्टूबर के बाद इनकी स्थितियों में सामान्यता दिखना चालू हो जाएगा, क्योंकि बृहस्पति जो है आपकी कुंडली में पंचमेश और धनेश जो है वह मार्गी हो जाएंगे। तो ऐसी स्थितियों में क्या होगा कि आपके जीवन में 18 अक्टूबर के बाद जो लोगों से मतभेद या अस्थिरताएं हो रही थी तो वह ठीक हो जाएंगी। प्रमोशन पदोन्नति के भी रास्ते आपके इसी समय निश्चित तौर पे खुलेंगे। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है कि 2 अक्टूबर के बाद जब सूर्य शुक्र जो है यह समगृह राशि लग्न में विराजमान हो जाएंगे तो फिर आपके जीवन में 2 अक्टूबर के बाद नौकरी व्यवसाय में परिवर्तन के योग बनेंगे। परंतु मैं फिर से बोलता हूं, 17 अक्टूबर तक ही आपको नौकरी व्यवसाय पे अच्छे से प्रॉपर वर्क करना है। 17 अक्टूबर के बाद आपको वर्क तो करना है, लेकिन उसका सीरियसनेस के साथ थोड़ा आपको चालाकी के साथ अपने आप को बचाए रखना करना पड़ेगा, नहीं तो नौकरी व्यवसाय में दिक्कतें हो सकती हैं आपको।
अगर आय की बात करें और विदेश यात्रा की चर्चा करें तो सर्वप्रथम विदेश यात्रा की चर्चा करता हूं। विदेश यात्रा का मालिक आपकी कुंडली में जो है शुक्र होते हैं, चंद्रमा होते हैं और बुध होते हैं। 2 अक्टूबर को बुध वक्री अवस्था में कन्या राशि में प्रवेश कर जाएंगे, यानी वापस पुनः वक्री अवस्था में ही आय स्थान में आ जाएंगे, जिसका तात्पर्य है कि 2 अक्टूबर के बाद आपका जो है विदेश जाने की संभावनाएं बन जाएंगी। लेकिन 2 ही अक्टूबर को क्या होगा, शुक्र भी जो है वह समगृह राशि लग्न में विराजमान हो जाएंगे और शुक्र और मंगल का जो है 22 तारीख के बाद राशि परिवर्तन राजयोग बन जाएगा, क्योंकि 22 तारीख के बाद मंगल जो है वह द्वादश हो जाएंगे और शुक्र जो है वो 2 अक्टूबर से ही लग्न में आ जाएगा। तो यानी 2 अक्टूबर के बाद आपके जीवन में निश्चित तौर पे विदेश यात्राओं का योग बनता है, विदेशों से एक्सपोर्ट इंपोर्ट का योग बनता है, परंतु 17 तारीख के बाद थोड़ा सावधान रहना पड़ेगा। आय और धन और कर्ज की चर्चा करते हैं, पैसे सेव वगैरह होंगे कि नहीं इसकी चर्चा करता हूं। आय का मालिक आपकी कुंडली में जो है बुध है, वर्तमान समय में सूर्य है और मंगल है। तो सर्वप्रथम देखिए, आय का स्थान का अधिपति बुध जो है यह वक्री अवस्था में ही तुला राशि को छोड़ करके कन्या राशि में द्वादश स्थान से आय स्थान पे आ जाएंगे। जब द्वादश से ये आय स्थान पे आ जाएंगे तो जिसका तात्पर्य ये हो रहा है कि 2 अक्टूबर के बाद आपके आय में बढ़ोतरी होने चालू हो जाएंगे, क्योंकि सूर्य और मंगल दोनों 17 तारीख और 22 तारीख तक आय स्थान में रहेगा, तो आपको पूरे महीने किसी भी स्थितियों में आय की कमी नहीं होगी। पूरे महीनों में आपके मेहनत के अनुसार आपको धन की प्राप्ति होगी। अचानक अचानक धन का मालिक बृहस्पति 18 अक्टूबर से जब मार्गी हो जाएंगे तो आपके जीवन में अचानक अचानक धन की प्राप्ति के रास्ते खुलने चालू हो जाएंगे। वृश्चिक लग्न हुआ राशि वाले। कर्ज मुक्ति की चर्चा अगर करें तो कर्ज मुक्ति के आधिपत्य मंगल जो है आपकी कुंडली में ये 22 अक्टूबर से जो है द्वादश स्थान पर चले जाएंगे, यानी 22 अक्टूबर तक बहुत हद तक कर्ज की मुक्ति तो आप निश्चित तौर पे कर पाइएगा, क्योंकि मंगल और शुक्र का राशि परिवर्तन राजयोग होगा, तो ये आपको सहायक सिद्ध होगा 22 अक्टूबर के बाद बड़े लोन को समाप्त करने में। हालांकि आप लोन लेना चाहते हैं तो 22 अक्टूबर के बाद ज्यादा बढ़िया लोन मिल जाएगा, लेकिन लोन लेने से थोड़ा सा निश्चित तौर पर आपको बचना चाहिए। अगर हम लोग चर्चा करते हैं कैसा रहेगा दाम्पत्य जीवन, वैवाहिक जीवन और प्रेम संबंध, मित्र और परिवार की चर्चा करता हूं, तो आपकी कुंडली में विवाह स्थान के अधिपति शुक्र 2 अक्टूबर को यह तुला राशि को छोड़कर के समगृह राशि में वृश्चिक में लग्न में आ जाएंगे और सीधा जो है यह विवाह स्थान पर दृष्टि डालना चालू कर देंगे। 18 अक्टूबर से जो है बृहस्पति वक्री से मार्गी होकर के विवाह स्थान को देखना चालू कर देंगे। तो तात्पर्य स्पष्ट तौर पे स्थापित होता है कि आपके जीवन में 2 अक्टूबर के बाद विवाह के लिए बहुत ही अच्छे अच्छे रिश्ते आने लगेंगे। 2 अक्टूबर के बाद जिनका ऑलरेडी वैवाहिक जीवन में पहले से जुड़े हुए विवाद चल रहा था या दाम्पत्य जीवन में जीवन साथी का अस्वस्थता की स्थितियां थी, तो 2 अक्टूबर के बाद इसमें विशेष सुधार के योग दिख जाएंगे। परंतु 18 अक्टूबर के बाद जब पंचमेश और द्वितीय प्रबल हो जाएंगे तो 18 अक्टूबर के प्रेम से विवाह के योगों में विशेषकर वृद्धि दिखने चालू हो जाएंगे।
पारिवारिक स्थिति की बात करते हैं तो परिवार के लोगों से भी आपका तालमेल 18 अक्टूबर के बाद बहुत ही सुचारू रूप से हो जाएगा। चर्चा करते हैं भाई बहनों का, रिश्तेदारों का, संपत्ति का, माता का बात। देखिए, छोटे भाई बहनों के स्थान में गुरु और शनि का नीच भंग राजयोग है और गुरु जो 18 अक्टूबर को मार्गी होंगे और शनि जो 11 अक्टूबर को मार्गी होंगे, यानी रिश्तेदारों से और छोटे भाई बहनों से आपका तालमेल जो है यह निश्चित तौर पे 11 अक्टूबर के बाद ठीक होना चालू हो जाएगा। इसके अलावा जो है 2 अक्टूबर से वक्री बुध जो है आय स्थान में आएंगे, जो 18 तारीख से फिर पुनः मार्गी हो जाएंगे। तो बड़े भाई बहनों से आपका 18 तारीख तक थोड़े से मतभेद हो सकते हैं, लेकिन 18 तारीख के बाद उनसे भी परिस्थितियों में पूर्ण रूपेण सुधार की स्थितियां देखने को मिलेंगी। माता पिता और संपत्ति की चर्चा करते हैं, कैसा रहेगा। देखिए, माता स्थान के कारक तत्व ग्रह शनि जो है 11 अक्टूबर तक जो है यह वक्री है। दूसरी महत्वपूर्ण बात यहाँ पे एक चीज यह भी देखना है कि आपके कुंडली में माता स्थान पे किसी पापी ग्रह की दृष्टि तो नहीं पड़ रही है, लेकिन 22 अक्टूबर को मंगल जब तुला राशि में जाएंगे, अपनी समग्री राशि में जाएंगे, तो इनके साथ एक समस्या रहेगा कि ये 1 2 3 और चौथी दृष्टि से जो है ये तीसरे घर को निश्चित तौर पे देखना चालू करेंगे। तो ये क्या कराएगा कि रिश्तेदारों से जो है थोड़ा सा हल्का मतभेद करा सकता है, परंतु आपकी कुंडली में 10 अक्टूबर के बाद, 11 अक्टूबर के बाद माता का तालमेल भी ठीक हो जाएगा, संपत्ति का योग भी बढ़ना चालू हो जाएगा। 11 अक्टूबर के बाद टोटली परिस्थिति में सुधार के साथ में जो है चार्मिंग प्रॉपर्टी बेचना चाहते हैं तो बिक के नया प्रॉपर्टी परचेज होने के योग बन जाएंगे। और सबसे महत्वपूर्ण बात यहाँ पे यह भी रहेगा, क्योंकि जब शनि मार्गी होंगे तो वो अपने तीसरे दृष्टि से पंचम स्थान को देखेंगे, जिसका तात्पर्य ये होता है कि लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट से ज्यादा लाभ जो आपको प्राप्त होने लगेगा, यह अचानक संपत्ति का योग दे देगा। परंतु पिता से आपके तालमेल जो है यह 17 अक्टूबर के बाद डिस्टर्बेंस होंगे। 17 अक्टूबर के बाद पिता से तालमेल में परेशानी, अस्थिरता और बाधाएं आ सकती हैं। तो आपको 17 अक्टूबर के बाद फिर भी सावधान रहने की आवश्यकता रहेगी, पिता का स्वास्थ्य पर विशेष ख्याल देने की आवश्यकता रहेगी। चर्चा करते हैं शिक्षा, प्रेम संबंध और संतान का। पंचमेश जो आपकी कुंडली में शिक्षा, संतान और आपकी कुंडली में प्रेम के सीधे कारक हुए। सर्वप्रथम देखिए, पंचम स्थान पे शनि की तीसरी दृष्टि है वक्री, जो 11 अक्टूबर तक रहेगा। दूसरी महत्वपूर्ण बात यहाँ पे एक तथ्य को समझने वाली बात है कि आपकी कुंडली में 17 तारीख तक पंचम स्थान को मंगल देखेगा या सूर्य देखेगा और 22 तारीख तक जो है आपके जीवन में पंचम स्थान को मंगल देखेगा। और यहाँ पंचम स्थान पे मीन राशि है और मंगल का और सूर्य का मीन राशि यानी बृहस्पति से मित्रवत संबंध है, जिसका तात्पर्य आपके जीवन में यह हुआ कि आपके जीवन में पूरे महीने संतान के योग बनेंगे, संतान के तरक्की के रास्ते खुलेंगे, संतान के कारण चिंता जो है वह ठीक हो जाएगी, संतान से धन की प्राप्ति होगी, उच्च शिक्षा का लाभ मिलना चालू हो जाएगा। और सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है कि जब 18 अक्टूबर से बृहस्पति मार्गी हो जाएंगे तो ये आपको फुल फेज में जो है शुभ फल की प्राप्ति देना चालू कर देगा। यानी पूरे महीने संतान, शिक्षा और प्रेम संबंध में बहुत ही विशेष सुधार के योग दिखते हैं।
अगर हम लोग चर्चा करेंगे कि कैसा रहेगा स्वास्थ्य का हाल और केस मुकदमा का। स्वास्थ्य कारक मंगल जो है आपकी कुंडली में, ये 22 अक्टूबर को जो है द्वादश स्थान पे जा करके अपनी सातवीं दृष्टि से जो है वह मेष राशि को देखना चालू कर देंगे। इसके अलावा अभी भी मंगल आठवीं दृष्टि से मेष राशि को देख रहे हैं कि सात और आठवीं दृष्टि से, यानी ज्योतिष शास्त्र कहता है कि उसी राशि का मालिक अगर उसी राशि को देखे तो ये शुभ होता है, यानी पूरे महीने आपका स्वास्थ्य ठीक रहेगा। पूरे महीने थोड़ा सा राहु के कारण चेहरे में फोड़े फुंसी, पेट की समस्याएं हो सकती हैं। पूरे महीने शत्रु भी आपसे दूर रहेगा और केस मुकदमा में जो बेल वगैरह या फिर जो स्थितियां देखने को मिल रही हैं तो आपके जीवन में 2 अक्टूबर के बाद केस मुकदमा से राहत मिलना चालू हो जाएगा। लेकिन 22 अक्टूबर तक आपको केस मुकदमा से रिलेटेड किसी प्रकार का भी निपटारा करना है या कॉम्प्रोमाइज करना है तो आप कर लीजिएगा, नहीं तो फिर हो सकता है कि मंगल का द्वादश स्थिति, हालांकि शुक्र के साथ जो है राशि परिवर्तन बनेगा, लेकिन थोड़ा सा निश्चित तौर पे परेशान कर सकता है। तो वृश्चिक लग्न और राशि वाले कैसा रहेगा पूरे महीने का हाल, इसकी संपूर्ण जानकारी मैंने आपके समक्ष साझा किया है। अब यहाँ पे पूरे महीने की परिस्थिति को बेहतर बनाने के लिए आप कौन सा उपाय कर सकते हैं। पूरे महीने को बेहतर बनाने के लिए सर्वप्रथम आपको क्या करना है कि 17 अक्टूबर के बाद तांबे के पात्र में जल ग्रहण करना है और प्रत्येक दिन सूर्य को भी जल देना है प्रातःकाल सोने के सो के उठने का स्नान करने के बाद। इसके बाद फिर आपको 18 अक्टूबर तक ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करना है। इसके अलावा जो है पूरे महीने गणेश चालीसा का पाठ करिए, आपके लिए बहुत ही बेहतर रहेगा। और 22 अक्टूबर के बाद हनुमान चालीसा या फिर हनुमान जी को प्रत्येक दिन एक पीस लड्डू या दो पीस अर्पित करिए, प्रसाद के रूप में ग्रहण करिए, परिस्थितियों में सुधार आएगा। तो प्रिय वृश्चिक लग्न और राशि वाले, कैसा रहेगा अक्टूबर महीने का संपूर्ण राशियों का हाल मैंने आपके समक्ष प्रस्तुत किया है। उम्मीद करता हूं कि बताई गई जानकारी से आप संतुष्ट होंगे। तो आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। मिलूंगा अगली वीडियो में और महत्वपूर्ण और ज्ञानवर्धक जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, अच्छे से रहिए, धन्यवाद।